हेलो फ्रेंड्स, दोस्तों कैसे आप लोग? दोस्तों इंग्लिश सीख लिखना या बोलना सीखने के लिए जिन जिन चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है, जो जो चीज़ें सीखनी पड़ती हैं, उनमें से double conjunctions भी इंपॉर्टेंट है। double conjunctions भी हमको सीखने चाहिए और एक्चुअली double conjunctions को सीखने से आपको कम्युनिकेशन में बड़ी आसानी होगी। आ, कई बातों को आप आसानी से बोल पाएंगे या लिख पाएंगे। तो दोस्तों आज हम सीखेंगे double conjunctions और हम ये समझेंगे कि double conjunctions कितने हैं और इनको यूज़ कैसे कैसे कर सकते हैं सेंटेंस में। तो दोस्तों चार double conjunctions हैं जिनको हमको सीखना ही चाहिए। पहला है बोथ एंड, ये दोनों एक साथ किसी भी सेंटेंस में इस्तेमाल होते हैं। उसके बाद है NOT ONLY BUT ALSO, ये दोनों भी एक साथ सेंटेंस में इस्तेमाल होंगे। उसके बाद है EITHER...OR और फिर है NEITHER NOR। तो ये सारे के सारे एक साथ किसी भी सेंटेंस में इस्तेमाल होते हैं। अब हम सीखते हैं कि इनका सेंटेंस में यूज़ क्या है, कैसे इनको यूज़ करते हैं और कैसे हम अपनी बात आसानी से दूसरों के सामने रख सकते हैं। तो बोथ एंड से स्टार्ट करूंगा मैं, यही पहला double conjunction है। बोथ एंड कब यूज़ करना चाहिए? अगर दो चीज़ें हैं, दो लोग हैं, दो जगहें हैं, तो आपको एंड पर और पर अगर जोर देना हो कि राम और श्याम दोनों ही, पंकज और आ, मुकेश दोनों ही, दिल्ली और मुंबई दोनों ही, इस तरीके से और पर जोर डालना हो तो आपको बोथ एंड वाले double कंजंक्शन का इस्तेमाल करना चाहिए। वही बात मैंने यहाँ पर लिखी है, we use both to emphasize and, and पर जोर डालने के लिए बोथ का इस्तेमाल होता है, यानी बोथ एंड दोनों एक साथ इस्तेमाल होते हैं। कैसे? जैसे एक एग्जाम्पल यहाँ पर लिखा कि एक सेंटेंस है Pankaj is a student, Pankaj एक स्टूडेंट है, और फिर यहाँ कहा जा रहा है Rahul is a student, Rahul एक स्टूडेंट है। तो अब हम इस बात को बोथ एंड का इस्तेमाल करके कैसे कह सकते हैं कि पंकज और राहुल दोनों स्टूडेंट हैं, both Pankaj and Rahul are students. तो ऐसे यूज होता है दोस्तों। जैसे आप किसी को बता रहे हैं कि मुकेश मेरा दोस्त है और फिर आप कह रहे हैं पंकज मेरा दोस्त है, इस बात को बोथ एंड का इस्तेमाल करके कैसे बोल सकते हैं? Both Pankaj and Mukesh are my friends, both Pankaj and Mukesh are my friends. यहाँ जहाँ स्टूडेंट्स है वहाँ पर my friends लिखा जा सकता है। जैसे एक सेंटेंस हम ये बना सकते हैं कि दिल्ली एक मेट्रोपॉलिटन सिटी है और हम कह सकते हैं मुंबई भी एक मेट्रोपॉलिटन सिटी है। Delhi is a metropolitan city, Mumbai is a metropolitan city. अब बोथ एंड का इस्तेमाल करके कैसे इस बात को कह सकते हैं? Both Delhi and Mumbai are metropolitan cities. तो इस तरीके से आप बोथ एंड एंड का, बोथ और एंड का इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके बाद है दोस्तों not only but also. Not only but also तब यूज़ करना चाहिए जब आप अपनी बात में कुछ बात जोड़ रहे हैं, एक दूसरा भी आइटम जोड़ रहे हैं। जिस भी चीज़ के बारे में आप बात कर रहे हैं उसमें आप एक और चीज़ या एक और आइटम जोड़ रहे हैं। यही यहाँ पर कहा गया है, not only, not only but also is used to add another item. आप जो भी बात कर रहे हैं उसमें दूसरी बात भी जोड़ने के लिए। कैसे, एक एग्जाम्पल से समझते हैं। जैसे एक एग्जाम्पल है यहाँ पर, ही स्पीक्स स्पेनिश वेल, वो अच्छी स्पेनिश बोलता है। ये आपने एक बात कही। अब आप अगर इसमें आप दूसरी बात भी जोड़ना चाहें कि वो अच्छी स्पेनिश बोलता ही नहीं, लिखता भी अच्छी स्पेनिश है। जैसे कुछ लोग किसी लैंग्वेज को बोल तो लेते हैं लेकिन ठीक से लिख नहीं पाते, क्योंकि प्रैक्टिस कर करके उन्होंने बोलना तो सीख लिया लेकिन उनको लिखना नहीं आया। ऐसे होता है कई बार। लेकिन कुछ लोग ऐसे होते हैं जो किसी भी लैंग्वेज को लिख भी सकते हैं, बोल भी सकते हैं। वही बात यहाँ पर कही जा रही है कि ही स्पीक्स स्पेनिश वेल, वो अच्छी स्पेनिश बोलता है। और यहाँ क्या ऐड किया जा रहा है कि he also writes well in Spanish, वो स्पेनिश में अच्छा लिखता भी है। अब इसी बात को हमको NOT ONLY BUT ALSO का इस्तेमाल करके बोलना है। तो हम कैसे बोल सकते हैं, he not only speaks Spanish well, वो अच्छी स्पेनिश सिर्फ बोलता ही नहीं है, but also writes well in Spanish, बल्कि वो स्पेनिश में अच्छा लिखता भी है। कैसे दोस्तों आप समझे, he, uh, he not only speaks Spanish, speaks Spanish well, वो अच्छी स्पेनिश सिर्फ बोलता ही नहीं है, but also writes well in Spanish, वो अच्छी स्पेनिश लिखता भी है। तो इस तरीके से NOT ONLY BUT ALSO का इस्तेमाल करना चाहिए कि जब भी आपको जो भी बात आप बता रहे हैं किसी को, उसमें अगर दूसरी बात भी जोड़नी हो तब कि वो सिर्फ अमीर ही नहीं है बल्कि वो तो दूसरों की मदद भी करता है। जैसे he is not only rich but also, uh, helps the poor, कि वो सिर्फ अमीर ही नहीं है दूसरों की मदद भी करता है। तो इस तरीके से NOT ONLY BUT ALSO का आपको इस्तेमाल करना चाहिए जब आप एक बात में दूसरी बात भी जोड़ रहे हैं, दूसरा आइटम भी ऐड कर रहे हैं। तो दोस्तों ये था यूज NOT ONLY BUT ALSO का। उसके बाद हम आते हैं EITHER OR पर कि EITHER OR को कब कब यूज करना चाहिए। तो EITHER OR का मीनिंग होता है दोस्तों या तो ये या वो। जब दो चीज़ों में आपको चॉइस करनी हो तभी आपको EITHER OR का इस्तेमाल करना चाहिए। कैसे, पहले मैं आपको बता दूं, either or is used to show a choice of two things. दो चीज़ों में चॉइस करना हो तो EITHER OR का इस्तेमाल करना है। कैसे, जैसे एग्जाम्पल से समझते हैं कि कैसे, you can call me और माय ब्रदर, किसी ने कहा तुम मुझे फ़ोन कर सकते हो या मेरे भाई को फ़ोन कर सकते हो। अब इसी बात को अगर मुझे EITHER OR का इस्तेमाल करके बोलना है तो मैं कहूँगा you can call either me और माय ब्रदर, तुम या तो मुझे फ़ोन कर लो या मेरे भाई को फ़ोन कर लो, कर सकते हो। जैसे ये जो बात कही गई है you can call मी और माय ब्रदर, इसको आप दो सेंटेंसेस में भी हम रख सकते हैं। कैसे, you can call me, you can call my brother, तुम मुझे फ़ोन कर सकते हो, तुम मेरे भाई को फ़ोन कर सकते हो। और हम EITHER OR का इस्तेमाल करके उसी बात को यू कैन, उन दो सेंटेंसेस को you can call me, you can call my brother को हम बोल सकते हैं you can call either me और माय ब्रदर।
अगर ऐसे समझ सकते हैं तो ठीक, नहीं तो मैं आपको एक दूसरा एग्जाम्पल देके बताता हूँ। जैसे मान लेते हैं आप अपने दोस्तों के साथ किसी रेस्टोरेंट में कहीं खाने के लिए गए, क्यों तो किसी फ्रेंड ने आपसे पूछा कि भाई आप क्या खाओगे, आप उसको बता रहे मैं या तो चाउमीन खा लूँगा या मैं मोमोज़ खा लूँगा। तो आप कह सकते हैं आई विल हैव, यानी मैं खाऊंगा, या I will eat either chowmein और मोमोज़। मैं या तो चाउमीन खा लूँगा या मैं मोमोज़ खा लूँगा। मान लेते हैं आपको आगे की पढ़ाई के लिए विदेश जाना है और आप से किसी ने पूछा कि आप कहाँ जाओगे, आपका मन है या तो मैं लंदन जाऊँ या मैं पेरिस जाऊँ पढ़ने के लिए, तो आप उसको बोल सकते हैं I will go either to London और टू पेरिस। तो इस प्रकार से, इस तरीके से ITHER...OR का इस्तेमाल हमको करना चाहिए। उसके बाद है दोस्तों NEITHER NOR। NEITHER NOR की मीनिंग होती है ना ही ये ना ही वो। अब दोनों में से कोई भी नहीं। ITHER...OR में था कि या तो ये या वो, NEITHER NOR का मीनिंग है ना ही ये ना ही वो, दोनों में से कोई भी नहीं। वही बात मैंने लिखी भी यहाँ पर कि neither nor is used to mean not one और द अदर, ना ही ये ना ही दूसरा। कैसे, एक एग्जाम्पल से समझते हैं। जैसे यहाँ पर एक सेंटेंस लिखा गया she is not a singer, वो सिंगर नहीं है। दूसरा सेंटेंस है she is not a dancer, वो डांसर भी नहीं है। अब इसी बात को अगर मुझे NEITHER NOR में बोलना हो तो मैं बोल सकता हूँ she is neither a singer nor a dancer, वो ना ही सिंगर है ना ही डांसर है। जैसे आप दोस्तों के साथ गए थे जब रेस्टोरेंट में खाना खाने के लिए, तो अगली बार फिर जब आप गए तो फ्रेंड ने पूछा तुम क्या खाओगे, चाउमीन खाओगे कि मोमोज खाओगे। उसको याद था कि पिछली बार आपने चाउमीन या मोमोज में से कोई एक चीज़ का चॉइस किया था। अब इस बार आपका मन नहीं है चाउमीन या मोमोज कुछ भी खाने का, इस बार आपका मन है डोसा खाने का, तो आप उसको कैसे बोल सकते हैं आई विल हैव या I will eat neither chowmein nor momos. मैं ना ही चाउमीन खाऊंगा ना ही मैं मोमोज खाऊंगा, मैं तो मसाला डोसा खाऊंगा। तो NEITHER NOR का मीनिंग है ना ही ये ना ही वो। तो दोस्तों ये चार double conjunctions हैं, अगर इनको ठीक से सीख लिया जाए और इनको अपनी, अपने बोलने में या अपने लिखने में इनकी प्रैक्टिस की जाए, बार बार इनको यूज़ किया जाए, तो धीरे धीरे आपको ये याद हो जाएंगे और आपको इनके ऊपर आपको कमांड हो जाएगी। मुझे उम्मीद है कि आज की क्लास से आपको फ़ायदा होगा और आपको इंग्लिश लिखने या बोलने में और भी आसानी होगी। अगर आपको आज की क्लास अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। और अगले वीडियो में मैं आपको फिर एक नई बात बताऊंगा। और तब तक जब तक मैं दूसरी वीडियो लाता हूं आपके सामने, अगर कोई और आप चाहते हैं कि मैं किसी और टॉपिक पे आपको कुछ और बता दूं, कॉन्वर्सेशन का कोई टॉपिक, टॉपिक हो, कोई grammar का टॉपिक है, कोई प्रोनाउंसिएशन का टॉपिक है, तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए, मैं एक वीडियो उस पर भी बना करके आपको दे दूंगा। Thank you very much, I will see you soon, bye bye.